नमस्कार साथियों, बिहार STET अब क्यों नहीं? तो बिहार सरकार में हर जगह लापरवाही है। पहले तो एग्ज़ाम के लिए नोटिफिकेशन निकालने में लाठी खानी पड़ती है, एग्ज़ाम होने के बाद रिज़ल्ट के लिए लाठी खानी पड़ती है, फिर ज्वाइनिंग नियुक्ति में लाठी खानी पड़ती है आवेदन के लिए, और तब जाके कहीं होती है नियुक्ति, यानी बिहार सरकार की नौकरी, यानी दस वर्षीय योजना। और अब देखिए, एक तरफ तो जहां चौरानवे हज़ार, सैंतीस हज़ार, तीस हज़ार और बिहार STET सभी परेशान अपने बहाली को लेकर, लगातार 2015 से कोई बहाली नहीं, और जो लोग नियुक्त है 2006 से 15 तक उनमें भी समस्या, वेतन वृद्धि में विलंब से शिक्षकों में रोष। अब टीचर बन जाने के बाद भी समस्या कम नहीं होती हुई। आइए 24 मई के पेपर, जो हिंदुस्तान न्यूज़पेपर है, उसने इसको विशेष जगह दी, उसको जानते हैं विस्तार से। वेतन वृद्धि में विलंब से शिक्षकों में रोष। राज्य सरकार की तरफ से, राज्य सरकार की तरफ से अप्रैल से ही पंद्रह फीसदी वेतन वृद्धि की घोषणा की गई थी, लेकिन उसके भुगतान में विलंब हो रहा है, जो शिक्षकों के लिए काफ़ी निराशाजनक है। इसको लेकर शिक्षकों ने अपने रोष व्यक्त किया। वे अपने विचार को एक ऑनलाइन बैठक में रख रहे थे। रविवार को जूम ऐप पर शिक्षक संघ बिहार और जिला कमेटी की एक बैठक में ऑनलाइन आयोजित की गई, जिसमें संघ के प्रदेश अध्यक्ष केशव कुमार, प्रदेश उपाध्यक्ष मनोज कुमार श्रीवास्तव, जिला अध्यक्ष अमित श्रीवास्तव, जिला सचिव राजेश सक्सेना, जिला मीडिया प्रभावी प्रभारी पिंटू कुमार सहित दर्जनों ने भाग लिया। बैठक में शिक्षकों की विभिन्न समस्याओं की जानकारी ली गई और एवं समाधान हेतु विचार विमर्श किया गया। इसके साथ ही अप्रशिक्षित शिक्षकों के वेतन भुगतान पर लगे रोक को हटवाने एवं प्रशिक्षित अंतर वेतन सहित सभी तरह के बकाया भुगतान पर चर्चा की गई। डीपीई प्रशिक्षित अंतर वेतन भुगतान न होने की स्थिति में जिला अपीलीय प्राधिकार या जिला लोक शिकायत निवारण न्यायालय में वाद दायर करने और कोविड संक्रमण में मृत शिक्षकों को दिल्ली सरकार की तरह अनुग्रह प्रदान यानी अनुदान की राशि का भुगतान की मांग की गई। और इस अवसर पर जितेंद्र राम, ये सारे लोग उपस्थित थे। शिक्षकों को मिले मकान भत्ता। बैठक में कहा गया कि राज्य कर्मियों की भांति अनुमंडल, जिला प्रमंडल या राजधानी के आठ किलोमीटर की परिधि में अवस्थित विद्यालयों के शिक्षकों को मकान भत्ता बढ़े हुए दर से दिलाया जाए। शिक्षकों के लिए अलग से कोविड नाइन्टीन के टीका की व्यवस्था की जाए। हड़ताल अवधि का एरियर भुगतान और कोरोना काल में मृत शिक्षकों को मुआवजा और पेंशन और आश्रित बच्चों को निःशुल्क शिक्षा मिले। साथ ही प्रशिक्षित शिक्षकों का जो वेतन बंद है उसका यथाशीघ्र भुगतान किया जाए। इसके साथ ही दर्जनों मांग को रखा गया। और वर्चुअल मीटिंग में वेतन वृद्धि विलंब पर शिक्षकों का गुस्सा। सरकार द्वारा घोषित सरकार द्वारा घोषित शिक्षकों के वेतन वृद्धि की घोषणा में विलंब को लेकर रविवार को शिक्षकों ने वर्चुअल मीटिंग आयोजित कर आक्रोश जताया। शिक्षकों ने अपने विचार को ऑनलाइन रखा और सरकार के प्रति नाराजगी जताई। बैठक की अध्यक्षता संघ के प्रदेश अध्यक्ष केशव कुमार ने की। संचालन प्रदेश उपाध्यक्ष मनोज कुमार श्रीवास्तव ने किया। बैठक में शिक्षकों ने विभिन्न समस्याओं को रखा और सरकार के उदासीन रवैये पर क्षोभ जताया। इसके अलावे अप्रशिक्षित शिक्षकों के वेतन भुगतान पर लगे रोक को हटाने, बकाये वेतन भुगतान पर चर्चा की गई और कोविड संक्रमण में मृत शिक्षकों को दिल्ली सरकार की तरह अनुग्रह अनुदान की राशि शीघ्र भुगतान करने की मांग की गई और बैठक में अलग से कोविड टीका की व्यवस्था करने की हड़ताल अवधि का एरियर भुगतान करने, कोरोना काल के मृत शिक्षकों को 50 लाख मुआवजा देने को और आश्रित बच्चों को निःशुल्क शिक्षा देने की मांग की गई। बैठक में अनुमंडल सचिव वीरेंद्र कुमार सिंह ने भी शिक्षकों के मुद्दों को उठाया और मांग पूरी नहीं होने पर आने वाले दिनों में आंदोलन के माध्यम से आवाज़ उठाने की बात कही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thanks for watching.